इश्क बाग शो में अनिका का करदार रिभानी के बाद अबसुर भी चानना नागन फाल्फ की नागन बानी के रूप में सब ही का दिल जीत रही है यूँ तो इनोंने काफी कम समय में ही अपनी दमदार अदाकारी और खुबसूरती से आज टीवी इंडूस्री की एक सफल एक्ट्रस के रूप में अपनी पहचान बना ली है लेकिन आज भी लोग इनके बारे में सब कुछ नहीं जान पाए हैं आज भी लोग इनके बारे में 10 ऐसे इंट्रस्टिंग और अन्नोन फैक्ट्स से अंजान हैं जिनके बारे में शायद ही कोई जानता हो अगर आप भी उन 10 फैक्ट्स को जानेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे इसलिए आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको इनके बारे में 10 ऐसे ही हैरान करने वाले अन्नोन और एंट्रस्टिंग फैक्ट्स बताने वाले हैं जिनके बारे में कोई नहीं जान था अगर आप भी इन से जुड़ी उन सभी 10 facts के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ अस वीडियो गयान तक बने रहे हैं और साथ ही सुर्भी के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें सुर्भी ने अक्टर बनने से पहले अथर्व इसिट्यूट अफ मैनेजमेंट से मारकेटिंग में अम्बिय किया जिसके तहट इन्होंने बतौर इविन मैनेजमेंट काम किया और इंटरनाशनल इंटर्ण प्रिंसेस पेज़ उनकी मेजबानी भी की थी असल जिन्दगी में सुर्भी बहुत जिन्दादल इन्सान है और इन्हें लोगों के साथ प्रैंट करना इतना पसंद है कि ये शो के सेट पर अपनी कुई स्टार को भी नहीं छोड़ती और हर किसी के साथ प्रैंट के सेट का माहौल खुश्निमा बना के रखती है ये एक बहुत बड़ी फूडी है जिन्हें हर तरह का खाना पसंद है खाना खाने के साथ साथ उसकी फोटो अप्रोड करना भी इन्हें बहुत पसंद है नमबो फोन बहुत कम लोग जानते हैं कि सुर्भी ने तरह केता का उल्टा चश्मा में स्पीटी के रोल में कैमियो कर अपने करियर के शिरबात की थी और इस बात को भी कम ही लोग जानते हैं कि सुर्भी वध्या बालन के फिल्म बॉब जासूस में भी आमना खान के किर्दार में कैमियो अपियरंस में नज़र आई थी इनका रोल काफ़े छोटा था क्या आपने इन्हें उस फिल्म में नोटिस किया था या नहीं यो तो सुर्वी चौन्दा कराम इनके को स्टार नकुल महता और नमत खना से जोड़ा जा चुका है पर वो सब अफ़ा है क्योंकि ये अपनी रियल लाइफ में बिजनसमेन करण शर्मा को पिछले 5 सालों से डेट कर रही है जिनके साथ ये अक्सर रोमैंटिक तस्वीरे शेयर करती रहती है और खबरे हैं कि आने वाले सालों में ये उन्हीं के साथ शादी करने वाली है इंडिया फोरम्स के अनुसार ये पता चरा है कि सुर्वी साथ रेस्टरेंट के अकेली मालकिन है जो मुबई और दली में है इन साथ रेस्टरेंट को ये अकेले ही सभालती है इसके अलावा भी इनकी करूरों की प्रॉपटी मौजूद है अगर इनकी पूरी प्रॉपटी का अंदाजा लगाया जाए तो ये कितने करूर की मालकिन है ये जाना थोड़ा मुश्किल है सुर्मे चांगा भले ही शोज में हैवी मेकप में निज़राती हो पर ये अपने रियल लाइफ में नो मेकप को इमपॉर्टन्स देती है और बिना मेकप की अकसर अपनी तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर करती रहती है जिसमें बिना मेकप की भी ये काफे संदर दिखाई देती है इसले तो इनके पास इनके घर में एक प्यारा और संदर पालतू डॉग है जिससे ये अपने से भी जादा प्यार करती है और इसका खूब धियान रखती है अपने हर शो में संसकारी और सिंपल अप्टार में निजरानी वाली सुरभी चन्ना अपने रि Boyell Life में काफे stylish है ये अपने रियल राइफ में काफे stylish outfit केरी करती है जिसमें इनका लोग काफे संदर लगता है इसलिए तो ये टीवी इंडस्ट्री में स्टारिश बहू के नाम से काफी फेमस है सुर्भी चांदा और सुर्भी जोती रियल लाइफ में बेस्ट फ्रेंड्स है पर जब से दोनों ने साथ में खुबूल है शों में काम किया है तब से दोनों एक दूसरे की पंकिस सहेलियां बन गई है जो एक दूसरे को समझती है तो दोस्तों आपको इनके बारे में कौन सा फैक्ट जानकर हैरानी हुई आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बता और साथ ही टीवी इंडस्ट्रों से चुड़ी ऐसी मसालिदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें